इंडिया में heart attack one of the most common causes है डेथ की। Heart attack का बेसिकली मतलब होता है कि कोई ब्लड वेसल जो आपके हार्ट तक ब्लड पहुंचाने लग रही है वो ब्लॉक हो जाती है, जिसकी वजह से आपके हार्ट को ब्लड नहीं मिल पाता, ऑक्सीजन की कमी होती है और इवेंचुअली इसकी वजह से मौत हो जाती है। आमतौर पर ये एक ऐसी चीज थी जो सिर्फ बूढ़े लोगों में देखने को मिलती थी, लेकिन आज के दिन 30-30 साल के आदमियों को भी heart attack हो जाता है। इसके पीछे कारण है एक अनहेल्दी डाइट, डायबिटीज, बढ़ता कोलेस्ट्रॉल लेवल, स्मोकिंग और सिंपली इनफ एक्सरसाइज ना करना अपनी जिंदगी में, एक एक्टिव लाइफस्टाइल ना जीना। Heart attack के सिम्टम्स जान लेना बहुत जरूरी है ताकि आप इसे होने से पहले पहचान सकें। मेन सिम्टम है चेस्ट पेन होना। आपको यहां चेस्ट में लग रहा है कि कुछ टाइट टाइट फीलिंग हो रही है, बहुत ज्यादा वजन किसी ने आपके चेस्ट पर लगा दिया। अक्सर आपको बैक, नेक और जॉ एरिया में भी डिस्कम्फर्ट फील होगा। इसके साथ साथ कोल्ड स्वेट आएगा आपको, अजीब से पसीने आएंगे, ब्रेथलेसनेस होगी, ढंग से सांस नहीं ली जाएगी और बेसिकली ठीक नहीं लगेगा, अनईजीनेस होगी। अगर आप या आपके परिवार में कोई ये सिम्टम्स फील करते हैं तो देरी मत कीजिए, ये अज्यूम मत कीजिए कि सिर्फ पेट में कोई इंडाइजेशन हो रही है, सीधा मेडिकल हेल्प कॉल कीजिए। औरतों में अक्सर डिटेक्ट करना ज्यादा मुश्किल होता है क्योंकि उन्हें स्ट्रॉन्ग चेस्ट पेन के सिम्टम्स नहीं देखने को मिलते, बल्कि उन्हें डिजीनेस, नोजिया, शोल्डर पेन और जॉ पेन हो सकता है। Heart attack के दौरान ब्लड क्लॉटिंग को स्लो डाउन करने का एक तरीका है सिंपली एस्पिरिन देना। 300 से 500 मिलीग्राम एस्पिरिन देने से एक इंसान को थोड़ा और टाइम दिया जा सकता है, कहीं एम्बुलेंस को आने में ज्यादा टाइम लग जाए या हॉस्पिटल जाने में थोड़ा टाइम लग जाए। याद रखना इन बेसिक चीजों को, इस वीडियो को आप सेव कर सकते हैं और अपने फैमिली मेंबर्स के साथ भी शेयर कर सकते हो।